Hi everyone, welcome to channel Hunar Muskan का। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आए तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे आने वाली नई वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकॉन पे क्लिक करें।
आज हम लोग बनाएंगे Putra. Putra जो है Laxmi Mata ka ghar माना जाता है, जो हम लोग सिंधी कम्युनिटी में दिवाली वाले दिन, जो इस दिन Laxmi Pooja होती है उस दिन बनाते हैं। इसे बनाने के लिए कलर्स में हम लोग सिंदूर और नील का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये ट्रेडिशनल मेथड है। आजकल तो बहुत सारे कलर्स मिल जाते हैं, पर उस टाइम पे कलर्स नहीं मिला करते थे, तो हमारी दादी नानी सिंदूर और नील का इस्तेमाल करके Putra बनाते थे दिवाली वाले दिन। सिंदूर और नील लेना है, उसमें पानी मिला के उसका पेस्ट बनाना है। ये आप डायरेक्ट पेपर पे या दीवार पे भी डायरेक्ट बना सकते हैं। इसके लिए पहले स्क्वायर बनाना है, कुछ फिक्स मेजरमेंट नहीं है इसका, सिर्फ स्क्वायर बनाना है। स्पेस के हिसाब से आप बना सकते हैं। स्क्वायर बना के फिर उसमें हम लोग बॉक्सेस बनाएंगे। बॉक्सेस जो रहेंगे वो पाँच, सात और नौ की क्वांटिटी में ही रहेंगे। मीन्स हमें ऑड नंबर्स लेने हैं, फाइव, सेवन और नाइन। ये ब्लू कलर से बनाना है हमें, मतलब नील से। उसमें अल्टरनेट क्रॉसेस देंगे हम लोग, एक छोड़ के दूसरे में ब्लू क्रॉस बनाएंगे, फिर बाकी जो बचेंगे उसमें हम लोग सिंदूर से रेड कलर के क्रॉसेस बनाएंगे। कि एक ब्लू एक रेड, एक ब्लू एक रेड करके हम लोग सब पूरे बॉक्सेस जो है क्रॉसेस से भरेंगे। उसके बाद जहाँ पे ब्लू क्रॉस है वहाँ पे रेड डॉट देंगे और जहाँ पे रेड है वहाँ पे ब्लू डॉट देंगे। बोलते हैं ये बनाने से लक्ष्मी माता जो है घर में वास करती है, क्योंकि Laxmi Mata ka ghar बना हुआ रहता है। ये दिवाली वाले दिन ट्रेडिशनली सिंधी कम्युनिटी में बनाया जाता है। ऊपर गणेश जी बनाएंगे और घर में जाने के लिए सीढ़ी, तो सीढ़ी बनाएंगे। शुभ लाभ नीचे से लिखेंगे, मीन सबका भला हो, सबका मंगल हो। हैप्पी दिवाली, ऊपर हैप्पी दिवाली, नीचे शुभ लाभ। ओम बनाएंगे साइड से, सीक्वेंसेस से, मतलब बहुत सारे अलग अलग तरीकों से बनाते हैं, पर ये ट्रेडिशनल मेथड है। नीचे मैं लिख रही हूँ डी डी आर ई, नंढे वॾे बारी, सिंधी लैंग्वेज है ये। मीन सबको हैप्पी दिवाली, सबने दिवाली जलाई। कि अब Putra जो है तैयार हो गया, जो Laxmi Mata ka ghar है। सबको हैप्पी दिवाली, ॾियारीअ जूं लख लख वाधायूं।